हेलो नमस्कार सत्स्रियकाल और आप सभी को मेरा सलाम मैं हूँ जिवल सकसेना और आज मैं आ गया हूँ कंसर्ट महिंदर नॉइडा में और जैसा कि आप सब के कमेंट्स आ रहे थे कि आप महिंदर के यूवी वंडवलो की अक्सेसरीज के बारे में जानना चाहते थे तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कौन-कौन से अक्सेसरीज अपनी महिंदर के यूवी वंडवलो में लगवा सकते हैं तो इस वीडियो को लाच तक पूरा जरूर देखें वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं और इस बेल आइकन को दबाने में भी बिल्कुल ना शर्मा है ताकि जब भी मैं अपलोड करूँ वीडियो आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंक मिल जाए तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा के यूवी वन डबलो की एकसिसरीज के बारे में जो आप के यूवी वन डबलो के किसी भी वेरियंट में लगवा सकते हैं और उन accessories की क्या क्या price range रहती है वो भी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगी मेरी recently uploaded वीडियो पे आप लोगों के काफी comments आ रहे थे कि आप KUV 1W की accessories की वीडियो भी देखना चाहते हैं तो हाजर है आपके सामने KUV 1W की accessories की वीडियो इस वीडियो में मैं आपको जो KUV 1W दिखाऊंगा उसमें Concept Mahindra Noida ने already कुछ accessories installed कर रखी है तो सभी accessories लगने के बाद कार आपको कैसी दिखेगी वो इस वीडियो को देखने के बाद आपको idea लग जाएगा और जो accessories installed हैं उनकी क्या क्या price range है वो भी आपको इस वीडियो में पता चल जाएगी तो सबसे पहले तो आप front profile में देख सकते हैं headlight के लिए chrome की garnishing लगी हुई है इसमें जो chrome kit का part है chrome kit का total price है 10,000 रुपीज इस kit में आपको बहुत सारी accessories मिलेंगी तो ये पहली accessory है जो आपको chrome kit के अंदर मिलेगी next accessory जो आप देख सकते हैं वो है fog lamps के around भी chrome की garnishing अविलेबल है तो ये भी आपको chrome kit में ही मिलेगी जिसका price मैंने बताया 10,000 रुपीज है तो ये उसी chrome kit के second accessory है जो आपको मिलेगी next accessory आप देख सकते हैं front bumper में chrome की garnishing लगी हुई है तो ये third accessory है जो आपको chrome kit में मिलेगी next accessory के बारे में बात करूँ जो आप front profile में fit on करवा सकते हैं तो ये आप अपनी car की front profile को एक sporty look देने के लिए लगवा सकते हैं जिसका price है 2200 रुपीज dual tone finishing में आपको मिलते हैं hood scoop तो कुछ इस तरा कर look आएगा car की front profile का सारी accessories लगने के बाद चलिए अब बात कर लेते हैं accessories के बारे में जो आप अपनी car की side profile में fit on करवा सकते हैं तो side profile में सबसे पहले आप देख सकते हैं body graphics जो आप अपनी car की side profile में ORVM bonnet और roof पे लगवा सकते हैं पूरी body graphics का price है 6500 रुपीज next accessory के बारे में बात करूँ जो आप side profile में fit on करवा सकते हैं वो है stainless steel body side cladding जिसका price है 1700 रुपीज और आप साथ में ही body side molding भी लगवा सकते हैं जिसका price है 2500 रुपीज next आप ORVM पे देख सकते हैं body decals installed हैं body graphics kit में आएंगे जिसका price में already बता चुका हूँ और ORVM पे ही आप देख सकते हैं chrome की garnishing भी installed है जो chrome kit का part है जो मैंने starting में बताया next आप देख सकते हैं chrome finished window frame lining जिसका price है 1000 रुपीज तो यह आपको chrome kit में नहीं मिलेगी इसके लिए आपको अलग से ही accessory लगवानी पड़ेगी next accessory के बारे में बात करूँ जो आप side profile में fit on करवा सकते हैं तो वो है rain visors तो यह आप देख सकते हैं chrome finished rain visors हम सब को पता है rain visor बारिश के पानी को directly अंदर नहीं आने देता तो यह आप लगवा सकते हैं जिसका price है 2500 रुपीज यह आप देख सकते हैं roof पे body graphics भी लगे हुए है तो body graphics लगने के बाद कुछ जिस तरा कल लुक आएगा roof का तो यह तो बात हुई कि आप side profile में कौन-कौन सी accessories लगवा सकते हैं चलिए अब बात कर लेते हैं कि आप rare profile की लुक को enhance करने के लिए क्या-क्य accessories लगवा सकते हैं अपनी KUV 1W में वैसी यह आप देख सकते हैं petrol का badge price के बारे में बात करें तो इसका price है 500 रुपीज तो चलिए अब बात कर लेते हैं finally कि आप rare profile में क्या-क्य accessories fit on करवा सकते हैं तो rare profile में सबसे पहले आप देख रहे हैं tail lamp protector तो यह आप अपनी car की rare profile को एक classic लुक देने के लिए और tail lamps की protection के लिए लगवा सकते हैं तो अगर आप tail lamp protector लगवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको 3000 रुपीज पे करने होंगे तो कुछ इस तरह का look आएगा tail lamps का next आप यह देख रहे हैं rare bumper में chrome की garnishing जो again chrome kit का ही part है जिसका price है 10,000 रुपीज चलिए अब आपको दिखाता हूँ कुछ interiors की accessories जो इस car में installed हैं तो सबसे पहले तो आप देख रहे हैं scuff plates simple scuff plates हैं यह जो आप लगवा सकते हैं 1,100 रुपीज पे करके जो आपकी car की entry exit करते time minor scratches वगएरा के आने के chance दोते हैं पर उससे protect करती है car की body को interiors में आप seat cover देख रहे हैं जिसका price है 9,500 रुपीज seat covers की काफी choices अविलेवल हैं तो आप अपने according choose कर सकते हैं Mahindra genuine accessories से matte भी ले सकते हैं जिसका price है 3,000 रुपीज कुछ miscellaneous accessories के बारे में बात करूँ तो आप car perfume ले सकते हैं वैसे मैं description में भी कुछ basic accessories के link provide कर दूँगा तो अगर आप online purchase करना चाहते हैं तो वहाँ से भी खरीद सकते हैं तो कैसी लगी आपको मेरी ये video नीचे comment section में आप अपनी feedback दे सकते हैं और अगर आपकी कोई भी queries हैं आप भी अगर कोई accessories लगवाना चाहते हैं तो आप concept महें तरह visit कर सकते हैं और contact details के बारे में बात करूँ तो description में आपको contact details मिल जाएंगी आप सर को contact कर सकते हैं तो चलिए इस video को यहीं पेंट करते हैं और हाँ गाड़ी चलाते से में seat belt और बाइक चलाते से में helmet लगाने में बिलकुल न शर्माएं यह आप ही की safety के लिए है तो इस video में बस इतना ही thank you हुआ है